अस्सलाम वालेकुम टू एवरीवन, I hope कि आप सब लोग ठीक होंगे। आप देख रहे हो JK STUDY POINT और इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं jkbopee Bsc Nursing Paramedical and Technology course के लिए जो कॉमन एंट्रेंस टेस्ट होने वाला है। तो मैं आपको बता दूं उसके रिगार्डिंग जो आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं 2024 एग्जाम से रिलेटेड, और अगर आपने अभी तक स्टार्ट नहीं किया है तो किस तरीके से आपको स्टार्ट करना है, किस तरीके से आप गुड स्कोर कर सकते हो। और इसमें प्राइवेट और गवर्नमेंट कॉलेज होते हैं, लगभग आपकी सीट जो होती है वो 4600 होती है। तो फ़र्क अब रहता है प्राइवेट और गवर्नमेंट का, तो उसके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। और एक बात मैं आपको बता दूं, आप बहुत सारे वीडियोज़ पे अपना टाइम वेस्ट कर रहे हो, तो वो सब आपको नहीं करना है। वो सारी इंपॉर्टेंट टिप्स मैं इस वीडियो में आपको दूंगा कि आपको क्या करना है, क्या नहीं करना है और कहाँ से आपको बेस्ट स्टडी मटीरियल मिलेगा, अपना टाइम आपको किस तरीके से बचाना है। बाकी सारी जो इन्फॉर्मेशन है वीडियो में हम आगे डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले आप सब लोगों से रिक्वेस्ट रहेगी कि अगर आपने अभी तक हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब ज़रूर करना। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि आप हमारे साथ Whats app, टेलीग्राम पे भी जुड़ सकते हो। लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है Whats app ग्रुप की, उसको ज्वाइन ज़रूर करना। वहाँ पे हम हर एक इंपॉर्टेंट अपडेट शेयर करते हैं। बाकी मैं आपको बता दूं कि इस वीडियो को जितना हो सके शेयर करना उन कैंडिडेट्स के साथ जिन्होंने jkbopee का एप्लीकेशन फॉर्म फिल किया हुआ है, कि उनको भी ये इन्फॉर्मेशन पहुँच जाए एग्जाम से रिलेटेड। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, अगर हम एप्लीकेशन फार्म्स की बात करेंगे तो 24,000 एप्लीकेशन फार्म्स आए हैं। उसमें से अगर हम एक दो हज़ार फार्म्स को छोड़ देंगे जिन्होंने सिर्फ रजिस्ट्रेशन की, फिर पेमेंट और डॉक्यूमेंट्स अपलोड नहीं किए, तो मैं आपको बता दूं लगभग 22,000 तक कैंडिडेट्स रहे होंगे जिन्होंने एप्लीकेशन फार्म पूरी तरह फिल किया होगा। अब आपका कंपटीशन 22,000 कैंडिडेट्स के साथ है और सीट्स आपके पास 4600 हैं। तो मैं आपको बता दूं लगभग अगर हम बात करेंगे 15 से लेकर 17,000 तक कैंडिडेट्स आपसे एक्स्ट्रा है सीट से। तो उसमें से अगर हम बात करेंगे कुछ कैंडिडेट्स नीट में चले जाएंगे, कुछ कास्ट में चले जाएंगे और कुछ पी एम ट्रिपल एस में चले जाएंगे या कुछ एडमिशन नहीं करेंगे। तो अगर हम इसमें से लगभग 10,000 कैंडिडेट्स माइनस भी करेंगे तब भी 4600 सीट से लगभग आपके पास 10 टू 12,000 कैंडिडेट्स होंगे। तो उनके साथ आपको कम्पीट करना पड़ेगा। उसके लिए अगर आप अच्छा कॉलेज चाहते हो तो मैं आपको बताता हूँ jkbopee में 4600 सीट्स हैं, लेकिन वो प्राइवेट को मिला के हैं और उन कॉलेज को मिला के हैं जहाँ कोई प्रेफर नहीं करता जाना। और बहुत सारे ऐसे कोर्स भी हैं जो आप नहीं करोगे प्रेफर करना फिर आगे फ्यूचर में। तो आपका स्कोर अच्छा होना चाहिए, तभी कोई वर्थ it बनता है कि आपने फार्म भरा हो फिर आपको कॉलेज मिलता हो। तो मैं आपको बता दूं अभी इसके लिए आप सब लोग क्या कर रहे हो, आप दिन भर देखते हो बहुत सारे वीडियोस आते हैं। मैं ज़्यादा वीडियोस नहीं बनाता jkbopee पे, क्योंकि मैंने देखा कि ये सब चीज़ें फजूल है। अगर आपको रिजर्वेशन पॉलिसी एक बार समझाई तो बात ख़त्म, अगर आपको एक बार बताया कि करेक्शन विंडो नहीं आता है तो बात ख़त्म। बाकी अगर देखो मैं आपको बताता हूँ बनाने के लिए बहुत सारे वीडियोज़ हैं, मैं अभी आपको बता देता हूँ स्टेटस चेक करो, फार्मर्स रिजेक्ट हो जाएंगे, ये होगा वो होगा, ऐसा कुछ भी सीन नहीं है। आपने एप्लीकेशन फार्म फिलअप किया, उसमें अगर आपने कोई इन्फॉर्मेशन गलत फिल की तो वो अब jkbopee का काम है, वो वो देखेंगे, फिर उसी के हिसाब से आपको मेल या मैसेज करेंगे वो कि आपका एप्लीकेशन फार्म गलत हो गया है, आपको पता चल जाएगा। आप रोज़ स्टेटस चेक करने बैठोगे कि हमारा फार्म चेक हुआ कि नहीं हुआ, उससे आपका क्या काम। जब आपके फार्म में कोई एरर होगा, आपने कोई मिस्टेक की होगी या आपसे कोई गलती हुई है, वो अब jkbopee का काम है, वो कैसे वो ठीक कराएंगे, उसके लिए डिफिशेंसी फार्म निकालेंगे, क्या करेंगे। बाकी आपका फार्म कभी रिजेक्ट नहीं होता है jkbopee में। आप ये फजूल वीडियोस देखना बंद कर दो, इससे आपका टाइम वेस्ट हो जाता है और कुछ भी नहीं। और आप बेस्ट बुक्स या बेस्ट स्ट्रेटजीज देखते हो वीडियोस, वो भी बिल्कुल ही फजूल और बकवास है, क्योंकि आपको एक सिलेबस दिया गया है, रिवाइज्ड सिलेबस, उसी के हिसाब से आपको पढ़ना है। बाकी आप प्रिपरेशन लेवल देख सकते हो। मैं आपको बता दूं कि jkbopee का जो पेपर आता है वो अच्छे लेवल का आता है, स्कास्ट की तरह नहीं आता है। उसमें अगर हम देखेंगे तो नीट कंपैरिजन के लेवल के हिसाब से आपका पेपर आता है अलेवंथ और ट्वेल्थ से, प्रॉपर सिलेबस रहता है अलेवंथ और ट्वेल्थ का। तो इसमें आप ज़्यादा क्या सोचना और ज़्यादा आप किसी की इंपॉर्टेंट वीडियोस एंड टिप्स देखोगे तो उससे हो जाएगा, या आप देखोगे स्टेट्स वगैरह चेक करते हो आप, या एप्लीकेशन फार्म को वगैरह वगैरह, उसमें ये करना है वो करना है, ये प्रोसेस करनी है, फिर ये हो जाता है। तो मैं आपको बता दूं सिंपल सा प्रोसीजर, अगर आपके पास कैटेगरी नहीं थी तो आपको लास्ट पे ओपन मेरिट में कंसिडर किया जाएगा, लेकिन आपका एप्लीकेशन फार्म रिजेक्ट नहीं होगा। बाकी अगर आपने कोई गलती की है, डेट ऑफ बर्थ या कोई भी चीज़ आपने गलती की है ना, वो आप jkbopee का काम है देखना। अब अगर आपको ज़्यादा ही स्ट्रेस है इस चीज़ का तो आप जाइए jkbopee ऑफिस विजिट कीजिए, वहाँ से आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएंगी, आगे क्या करना है यहाँ वहाँ से आप ठीक भी करा सकते हो। तो सिंपली ये वीडियोस देखना बंद कीजिए और जो प्रॉपर वीडियोस आएंगे उन पर आप फोकस कीजिए। ये तो था पहला हमारा जो मैंने सोचा कि मैं आपके साथ ये शेयर करूँ, क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट्स ये गलती करते हैं। अब यहाँ पे अगर हम बात करेंगे आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से रिलेटेड, एग्जाम प्रिपरेशन के रिलेटेड, स्टडी मटेरियल से रिलेटेड, तो मैं आपको बता दूं सबसे पहले आपको अपना सिलेबस देखना होगा। और यहाँ पे आप देख सकते हो जो रिवाइज्ड सिलेबस उन्होंने निकाला, इसके हिसाब से आपको ये देखना होगा कि किस चैप्टर की क्या वेटेज है, किस चैप्टर से हमें ज़्यादा मार्क्स आते हैं। अगर आपका फिजिक्स स्ट्रॉन्ग है, केमिस्ट्री स्ट्रॉन्ग है, बायोलॉजी स्ट्रॉन्ग है, उसके हिसाब से आपको वो चैप्टर्स पहले निकालने होंगे जिनके ज़्यादा मार्क्स हैं। तो यहाँ पे उन चैप्टर्स को आप सेलेक्ट करोगे इस सिलेबस से। तो सिलेबस से सिलेक्ट करने के बाद आपको इनको अच्छे से पढ़ना है, आपने एलेवंथ ट्वेल्थ में पढ़ा होगा। अब हमारी चैनल से आपको क्या बेनिफिट होगा, देखिए मैं आपको बता देता हूँ कि हर साल हर कोई जो यूट्यूबर है या कोई भी जो वीडियोस बनाता है, बहुत सारे वीडियोस आपको मिलेंगे, लेकिन एक पर्टिकुलर सीरीज़ नहीं होगी। हम पर्टिकुलर सीरीज़ आपकी स्टार्ट करेंगे यूनिट बाय यूनिट। अगर हम पहले फिजिक्स का उठाएंगे, फिर केमिस्ट्री का, फिर बायो का, और वो रहेगा अकॉर्डिंग टू द मार्क्स। अगर एक चैप्टर के दो मार्क्स है, उसी के हिसाब से हम उसमें ऑब्जेक्टिव्स आपको कुछ देंगे। बाकी जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है आपके लिए, वो रहने वाला है प्रीवियस ईयर्स पेपर्स। तो लगभग दो तीन साल के पेपर्स भी हम डिस्कस करेंगे, उसमें कौन से ऑब्जेक्टिव्स आए हैं वो सारे हम डिस्कस कवर करेंगे। यहाँ पे आपको पार्ट वाइज वो वीडियोज़ देंगे, हमारी चैनल पर आने वाले हैं, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके रखना। और यहाँ पर आपको हम प्रोवाइड करेंगे कि हम क्वालिटी कंटेंट दें, ना कि हम उधर उधर से वहाँ से कहीं से ऑब्जेक्टिव्स उठा के आ जाए या कहीं किसी और का वीडियो डाउनलोड करके आपको दे दे। नहीं, हम प्रॉपर मैनर में इस साल सोच रहे हैं करेंगे, और ये आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा हमारी चैनल पे। बस आपको कुछ नहीं करना है, ज़्यादा से ज़्यादा हमारी चैनल को सपोर्ट करना है। हमें ज़्यादा से ज़्यादा अगर व्यूज़ मिलेंगे, लाइक्स मिलेंगे तो हम उसी से खुश हो जाएंगे। बाकी मैं आपको बता दूं, हमारी चैनल पे हम जल्दी ये स्टार्ट करने वाले हैं प्रॉपर मैनर में। पहले हम बायोलॉजी के लिए उठाएंगे चैप्टर वाइज, और उन चैप्टर्स पे हम बताएंगे जिनमें ज़्यादा मार्क्स है, और जो आपके प्रीवियस ईयर पेपर्स है वो भी हम सॉल्व करने की कोशिश करेंगे जब तक आपका एग्जाम हो जाएगा। लगभग अभी एक मंथ है, तो तब तक सारे जो डाउट्स आपके हैं वो क्लियर हो जाएंगे एग्जाम से रिलेटेड, और प्रॉपरली हम सिलेबस को फॉलो करके ही आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस वगैरह देंगे। और एक बात यहाँ से मैं आपको बता दूँ कि अगर आप अब वीडियो पे कुछ भी आपको इन्फॉर्मेशन आती है jkbopee से रिलेटेड। तो मैं आपको बता दूं कि फजूल वीडियोस मत देखिए, फजूल इन्फॉर्मेशन मत देखिए, ज़्यादा से ज़्यादा फोकस कीजिए कि हम किस तरीके से एक गवर्नमेंट कॉलेज पाए, ना कि प्राइवेट। तो गवर्नमेंट कॉलेज लेने के लिए आपको लगभग सिक्सटी सेवेंटी एट्टी पॉइंट्स लाने पड़ेंगे वन एट्टी में से, तब आपको कोई गवर्नमेंट या सेमी गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा। बाकी प्राइवेट कॉलेज किसी को भी मिल जाता है, अगर आपके ट्वेंटी पॉइंट्स भी है, थर्टी भी, फोर्टी भी, तो वो मिल जाता है। ओबियसली वो तो किसी को भी मिल जाएगा, कोई भी प्राइवेट कॉलेज। लेकिन आप ये सोचिए कि हमें गवर्नमेंट कॉलेज लेना है, क्योंकि गवर्नमेंट कॉलेज में सिर्फ टेन थाउजेंड आपका फ़ी रहेगा, टेन टू ट्वेंटी थाउजेंड। अब प्राइवेट की बात करेंगे तो वो तो सेवेंटी फाइव थाउजेंड, फिर ऊपर से आपको हॉस्टल फ़ी खुद देना है, तो ओबियसली वो एक लाख से ज़्यादा चला जाता है। उससे अच्छा है फिर प्राइवेट कर लो आप बाहर पंजाब, बेंगलोर या कहीं और, तो वो तो सेम वही रहेगा। इससे अच्छा है कि आप गवर्नमेंट कॉलेज का सोचो और उसके लिए प्रिपेयर करो। और इस वीडियो को जितना हो सके ना शेयर करना दूसरे दोस्तों के साथ जिन्होंने फार्म भरा है, ताकि उनको भी ये समझ आ जाए कि ये सब फजूल वीडियोस देखना हमें बंद करना चाहिए और हमें फोकस करना चाहिए कि हम किस तरीके से अच्छे पॉइंट्स लाते हैं। अगर आप इसमें सीरियस हो तो इन चीज़ों को सीरियस लेना। बाकी मेरा यही मकसद था कि मैं आपको ये वीडियो इसलिए प्रोवाइड करूँ ताकि आपको एक पता चल जाए किस तरीके से हम स्टार्ट कर सकते हैं। और अगर आपने अभी तक स्टार्ट नहीं किया है, ज़ीरो पे अभी आप हो, आपको पता चल जाए कि कौन सी चीज़ें मुझे करनी है, कौन से प्लेटफॉर्म पे जाना है और क्या पढ़ना है। एलेवंथ ट्वेल्थ और सिलेबस जो आपको दिया गया है और यहाँ से वेटेज चेक करनी है। बाकी आप किसी का भी वीडियो देख सकते हो, अगर आपको कहीं और से ऑब्जेक्टिव्स मिलते हैं, अच्छे ऑब्जेक्टिव्स, तो वहाँ से भी आप कर सकते हो। मैं आपको ये नहीं बोल रहा हूँ पर्टिकुलरली हमारी चैनल पे ही देखिए, लेकिन मैं आपको ये बोल रहा हूँ कि कम से कम आप स्टार्ट कीजिए। तो इस वीडियो में यही एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देनी थी। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को ज़रूर शेयर कर देना। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में किसी और टॉपिक पर, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।